आईपीएल 2021 अब अंतिम चरण में है। अब गिने चुने मैच ही बाकी हैं। अब क्रिकेट फैंस इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि इस बार का आईपीएल चैंपियन कौन होगा। 15 अक्टूबर को रात में इसका भी जवाब मिल जाएगा। अब टी20 विश्व कप भी करीब है। इसका पहला मैच 17 अक्टूबर को खेला जाएगा। हालाँकि भारतीय टीम का पहला मैच 24 अक्टूबर को होगा, जब भारत और पाकिस्तान की टीमें आमने सामने होंगी। इस बीच खबरें आ रही थी कि भारतीय टीम में विश्व कप के लिए कुछ बदलाव हो सकते हैं। बताया गया था कि 10 अक्टूबर तक टीम में बदलाव संभव है, लेकिन अब पता चला है कि टीम इंडिया अगर चाहे तो आईपीएल 2021 के फाइनल के दिन भी टीम में बदलाव ला सकती है, क्योंकि टीम इंडिया को देर में मैच खेलने हैं। इस तरह से देखें तो टीम इंडिया में बदलाव आईपीएल के फाइनल के बाद संभव है और सेलेक्टर्स के पास अभी भी वक्त बचा हुआ है। तो चलिए आज इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले कि ये वीडियो आगे बढ़े, अभी के अभी फटाफट से हमारे चैनल NN Sports को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी भी बजाना मत भूलिएगा। साथ ही आपको याद दिला दें कि आईपीएल हो या फिर टी20 विश्व कप, हम लगातार आपके साथ लाइव भी जुड़ेंगे और सीधे बात करेंगे, इसलिए जब भी हमारा लाइव सेशन हो हमारे साथ जुड़ना कतई मत भूलिएगा। तो चलिए आज की बात को आगे बढ़ाते हैं। टीम इंडिया के चयनकर्ताओं के पास टी20 विश्व कप में किसी भी तरह के बदलाव के लिए पांच दिन का समय बचा रह गया है। क्वालिफाइंग राउंड में खेलने वाली टीमों के लिए 10 अक्टूबर की डेडलाइन थी, जिसके मुकाबले 17 अक्टूबर को शुरू हो रहे हैं। आईसीसी के एक अधिकारी ने एक इंटरव्यू के दौरान ये बात बताई कि कोई भी टीम अपने अभियान की शुरुआत से सात दिन पहले तक टीम में बदलाव कर सकती है। भारत का अभियान सुपर 12 से शुरू होगा, जिसके मुकाबले 23 अक्टूबर से होने हैं, इसलिए उनके पास टीम में परिवर्तन करने के लिए 15 अक्टूबर की रात तक का समय है। विश्व कप के लिए टीम इंडिया का सिलेक्शन आईपीएल 2021 का फेज टू शुरू होने से पहले ही कर लिया गया था, लेकिन टीम इंडिया में चुने गए कुछ खिलाड़ियों ने तो खराब प्रदर्शन किया है, वहीं जो खिलाड़ी टीम में नहीं चुने गए हैं वे अच्छा खेल रहे हैं। इसको लेकर सवाल भी उठ रहे थे। कुछ पूर्व खिलाड़ियों ने आईपीएल 2021 के दूसरे चरण में प्रदर्शन को देखते हुए शिखर धवन और युजवेंद्र चहल को विश्व कप टीम में शामिल करने की मांग की थी। भारतीय टीम में दीपक चाहर और शार्दुल ठाकुर को रिजर्व के तौर पर रखा गया है। इस बीच ऑलराउंडर Hardik Pandya पर संशय चल रहा है, जिन्होंने आईपीएल 2021 में गेंदबाजी नहीं की है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई के अधिकारी ने बताया है कि जब तक कोई चोटिल नहीं होता तब तक टीम में किसी तरह का बदलाव नहीं किया जाएगा। ऐसा समझा जाता है कि फिजियो वरुण चक्रवर्ती और Hardik Pandya की फिटनेस पर करीब से नजर रखे हुए हैं। अगर कुछ बदलाव की संभावना नजर आती है तो 15 अक्टूबर तक किए जा सकते हैं। तो इस वीडियो में यहीं तक, लेकिन आपको क्या लगता है टीम इंडिया में कुछ बदलाव किए जाने चाहिए या फिर जो टीम इंडिया अभी है वो ठीक नजर आ रही है?
अगर बदलाव की जरूरत है तो किसे बाहर कर किसे एंट्री होनी चाहिए, ये हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा। और हाँ, लाइव सेशन में जरूर जुड़िएगा, सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। अभी के लिए इतना ही, जल्दी आपसे फिर मिलेंगे, लेकिन जाते जाते आपको वो टीम दिखाते हैं जो विश्व कप के लिए चुनी गई हैं, ताकि आपको याद हो जाए कि टीम इंडिया में आखिर है कौन। चलिए डालते हैं एक नजर। टी20 विश्व कप के लिए ये है पूरी टीम इंडिया। विराट कोहली कप्तान, रोहित शर्मा उप कप्तान, लोकेश राहुल, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत, Hardik Pandya, रविचंद्रन अश्विन, भुवनेश्वर कुमार, राहुल चाहर, वरुण चक्रवर्ती, मोहम्मद शमी, अक्षर पटेल, जसप्रीत बुमराह, रविंद्र जडेजा और ईशान किशन। स्टैंड बाय खिलाड़ी श्रेयस अय्यर, शार्दुल ठाकुर और दीपक चाहर।